तो बच्चों, आज के इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे दो क्लैंपों के बीच कसे या फिर कहो तने हुए तार को ठंडा करने में जो बल उत्पन्न होता है या बल का व्यंजक होता है, उसकी हम लोग बात करेंगे। या कहो कि दो दृढ़ आधारों के बीच कसे तार को ठंडा करने में उत्पन्न बल की गणना। तो आइए समझने के लिए हम ये मान लेते हैं कि ये दो दृढ़ आधार हैं या दो क्लैंप हैं। सीधे आप समझिए बेटा, कह दीजिए ये दो खूंटियाँ हैं। क्लैंप मतलब जकड़ना। तो ये या कहो दो दृढ़ आधार हैं, कुछ भी हमने कहा कह दो। तो हमने कहा कि ये दो दृढ़ आधार हैं, इनके बीच एक तार कस दिया हमने। बच्चा हमने क्या किया, एक तार को क्या कर दिया, कस दिया। और इस तार की जो प्रारंभिक लंबाई है वो लाल मेरा मैंने क्या कह दिया, कैपिटल एल है। अब इस तार को जब हम ठंडा करेंगे, क्या बच्चा हमने कहा क्या करेंगे हम लोग, ठंडा करेंगे, तो आप देखेंगे कि ठंडा करने पर क्या होगा, इसकी लंबाई में क्या होगी, कमी होगी। लंबाई में क्या होगी, कमी। तो हमने कहा वो जो लंबाई में कमी है वो लाल मेरा क्या है, स्मॉल एल है। क्या है, स्मॉल एल है। भाई सीधी सी सोचो, ये मार्कर है समझने के लिए थोड़ी देर, ताकि तुमको बेहतर समझ आ जाए। इसको पहले तुम हीट करो, ठीक है, और ये दो दृढ़ आधारों के बीच, तो हीट करने पर ये थोड़ा सा क्या होगा, जब गर्म होगा तो बढ़ा होगा, लेकिन इसको जब ठंडा करोगे तो ये थोड़ा सा क्या होगा, सिकुड़ जाएगा। तो इसकी लंबाई में क्या आ जाएगी, कुछ ना कुछ कमी आ जाएगी। क्या हो जाएगी, कुछ ना कुछ कमी। तो ऐसे क्या है, दो दृढ़ आधार हैं, इनके बीच एक तार कसा है। इस तार को जब हम ठंडा करेंगे तो ठंडा करने में इसकी लंबाई में जो कमी होती है वो क्या होती है, एल होती है। तो एक बार पुनः, एक तार है जिसकी प्रारंभिक लंबाई एल है, दो दृढ़ आधारों के बीच कसा है। जब हम तार को ठंडा करते हैं तो उसकी लंबाई में कमी स्मॉल एल होती है। तो आइए इसकी भाषा लिख देते हैं बच्चा, क्या कि माना, माना एक या कहो कोई, माना एक तार दो दृढ़ आधारों के बीच, दो दृढ़ आधारों के बीच कसा है। क्या है बच्चा, कसा है, ठीक है।
तार की तार की प्रारंभिक लंबाई कैपिटल एल तथा तार के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल, तार के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल जो है वो क्या है, या यूँ कहो कि तार का अनुप्रस्थ क्षेत्रफल। क्या बच्चा कहो? तार का अनुप्रस्थ क्षेत्रफल कैपिटल ए है। तार का अनुप्रस्थ क्षेत्रफल लाल मेरा क्या है? कैपिटल ए है। तार को तार को ठंडा करने पर तार की लंबाई में स्मॉल एल कमी होती है। कितनी बच्चा कमी होती है? स्मॉल एल कमी होती है। तब रेखीय प्रसार गुणांक, तब रेखीय प्रसार गुणांक। अब बच्चा हमने रेखीय प्रसार गुणांक क्यों लिखा? तो देखिए तार एक रेखा में होता है। क्या होता है? रेखा में। तो तार में कमी हो या वृद्धि हो तो क्या होगा? प्रसार ही तो होगा, ठीक है। तो इसलिए तार का रेखीय प्रसार गुणांक क्या होगा? तार की जो लंबाई में कमी हुई है तो लंबाई में कमी बटे मेरा लाल क्या रहेगा? उस तार की प्रारंभिक लंबाई बटे तार की प्रारंभिक लंबाई और गुणे, अब ठंडा किया है तो ताप में क्या हो गई? कमी, तो बटे क्या लिखेंगे? ताप में कमी, बटे क्या बच्चा लिखेंगे? ताप में कमी। अब एक बात ध्यान रखना, रेखीय प्रसार गुणांक जो होता है उसे हम लोग बेटा अल्फा से नोट करते हैं। किससे? अल्फा से। तो अल्फा बराबर, अब लंबाई में कमी कितनी हो रही है? स्मॉल एल हो रही है, तो क्या होगा? लंबाई में कमी हो गई स्मॉल एल बटे प्रारंभिक लंबाई, तो प्रारंभिक लंबाई बेटा तार की कितनी थी? कैपिटल एल गुणे ताप में कमी, तो ताप में कमी कितनी है? डेल्टा टी। कितनी हो रही है? Delta T. अब अगर यहाँ से आप देखें तो अगर इसका बटा एक लिखें बेटा, कैंची गुणा कराएँ तो एल एक्कन एल बराबर क्या आ जाएगा? अल्फा गुणे कैपिटल एल गुणे डेल्टा टी, और इसको हमने क्या कह दिया? समीकरण नंबर एक। अब हम देखेंगे इस तार के पदार्थ का यंग प्रत्यास्था गुणांक, लेकिन हम जानते हैं कि किसी तार के पदार्थ का यंग प्रत्यास्था यंग प्रत्यास्था गुणांक बराबर बच्चा क्या होता है? यंग प्रत्यास्था गुणांक बराबर होता है प्रतिबल, क्या होता है? प्रतिबल बटे होता है विकृति होता है। क्या होता है? प्रतिबल बटे विकृति। लेकिन प्रतिबल बराबर बच्चा क्या होता है? अगर हम बात करें किसकी? प्रतिबल की, तो प्रतिबल क्या होता है? P बराबर F अपॉन A, यानी कि एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाला बल। तो प्रतिबल P बराबर क्या होता है? प्रतिबल बराबर होता है F अपॉन A। क्या होता है लाल मेरा? F upon A, एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाला बल बटे विकृति। विकृति क्या होती है? विकृति अगर कोई तार है, तार की प्रारंभिक लंबाई L है और उस पर बाहर से बल लगा दो तो उसकी लंबाई में बेटा वृद्धि होगी। तो लंबाई में वृद्धि तथा प्रारंभिक लंबाई का अनुपात विकृति होता है। तो लंबाई में यहाँ वृद्धि क्या हुई? स्मॉल एल, और बटे प्रारंभिक लंबाई क्या है बेटा बच्चा? कैपिटल एल। तो इन दोनों का अनुपात ही किसके बराबर होता है? विकृति के। तो एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाला बल प्रतिबल और लंबाई में वृद्धि तथा प्रारंभिक लंबाई का अनुपात बेटा क्या हो जाएगा? विकृत हो जाएगा। अब इसके बाद में अगर हम देखें तो ये क्या आएगा? अब यंग प्रत्यास्था गुणांक बेटा होता क्या है? Y। तो हम आगे से कहेंगे कि y बराबर F बटे ए, तो लाल मेरा वैसे ही लिख लो, तो F बटे ए वैसे लिख दिया गुणे। अब ये देखिए ये उलट जाएगा तो कैपिटल L कहाँ चला गया? ऊपर, और स्मॉल एल कहाँ आ गया? नीचे आ गया। बच्चा कहाँ आ गया? नीचे। अब हमें किसकी गणना करनी है? तार को ठंडा करने पर बल की। तो बल के बराबर समीकरण को ट्रांसफर करो तो देखो A और L इधर बटे में है, इस साइड भेजोगे तो किसमें बच्चा हो जाएगा? गुणे में। तो हम कह सकते हैं, या यूं कह लो इसका बटा एक लिख के क्रॉस मल्टीप्लाई करा दो। तो देखो F की L से गुणा, तो ये क्या हो गया? F गुणे L बराबर इधर से Y A L, Y A और बच्चा मेरा क्या हो गया? स्मॉल एल। अब यहां से F बराबर फिर से ट्रांसफर करो तो F बराबर, अब देखना Y A small L तो वैसे लिखो, कैपिटल L गुणे में है, इधर आएगा तो बच्चा मेरा काहे में हो जाएगा? बटे में हो जाएगा। अब हम कहेंगे फ्रॉम इक्वेशन वन या कहो समीकरण एक से, समीकरण एक से, तो समीकरण एक से देखो L का मान जो है वो क्या है? अल्फा एल डेल्टा टी। तो समीकरण एक से L का मान उठाओ और यहां पर रख दो। तो अब देखो F बराबर वाई ए तो वैसे ही लिखो, स्मॉल एल की वैल्यू क्या है? अल्फा एल डेल्टा टी, तो ये हो गया अल्फा एल और बच्चा डेल्टा टी, क्या हुआ? डेल्टा टी, और बटे क्या चल रहा है? कैपिटल एल। आप ध्यान से देखो एल से एल क्या हुआ? मर गया, बचा क्या? एफ बराबर ये बचा वाई ए अल्फा डेल्टा टी। तो ये हमारा रहा वो व्यंजक किसी तार को ठंडा करने में उत्पन्न बल। क्या होता है? F बराबर वाई ए वाई गुणे ए गुणे अल्फा गुणे डेल्टा टी। और बल का मात्रक जैसा कि बच्चा आप जानते हैं क्या होता है? न्यूटन। क्या होता है? न्यूटन। तो ये था हमारा कि दो क्लैंपों के बीच कसे तार को ठंडा करने में, करने पर उसमें उत्पन्न तापीय बल तथा या कहो तापीय प्रतिबल तथा बल के लिए व्यंजक। तो बच्चों, हम आशा करते हैं कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। और आज के इस लेक्चर में बस इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में। धन्यवाद।